टेस्टी फूड रेसिपी हब में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। यहाँ चल रही है weight loss सीरीज़, जिसको देखने के लिए आपको सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। डेली हेल्दी recipes हम अपलोड कर रहे हैं, तो इस weight loss सीरीज़ में आपको डायबिटीज़, फैटी लीवर, कोलेस्ट्रॉल को ठीक करने के लिए भी बहुत सारी recipes मिलने वाली हैं। जैसे कि आज हम जो रेसिपी लाए हैं ये है रेगुलर vegetable oats से थोड़ी हटके रेसिपी। बहुत टेस्टी डिफरेंट रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें। weight loss सीरीज़ में डेली हेल्थी recipes आ रही हैं, तो इनको ज़रूर बनाएं, ट्राई करें और आजमाएं हमारी इस weight loss सीरीज़ की recipes को। तो मैं इस जर्नी पर हूँ, सोचा आपके साथ भी क्यों ना ये रेसिपी शेयर की जाए, इसलिए रेगुलर recipes के लिए सब्सक्राइब करें। हमने एक कढ़ाई लिया है जिसमें मस्टर्ड ऑयल को हीट करके हमने इसमें ज़ीरे का तड़का लगा दिया है। साथ ही हम एक मीडियम साइज़ की प्याज ले लेंगे, कुछ हमने लहसुन की कलियां ले ली हैं जो कि हमने साबुत रखी हैं। इसको हम इसी तेल में फ्राई कर लेंगे। बेहतर होगा तेल की क्वांटिटी कम ही रखें। यहाँ पर हमने इसमें दोनों चीज़ों को भून लेते हैं। आप चाहें तो इसमें अदरक को बारीक चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे अदरक नहीं ऐड किया है और लहसुन की कलियों को एज इट इज़ भून लिया है। यहाँ पे एक ब्रोकली लिया था मैंने, तो ये एक ब्रोकली हमने यहाँ पे डाल देते हैं। vegetable oats की रेसिपी मैं ऑलरेडी एक चैनल इसी चैनल पे शेयर कर रखी हूँ, और साथ ही vegetable oats की रेसिपी आपको मिल जाएगी, चीले की रेसिपी है, बहुत सारी हेल्दी recipes मैंने शेयर कर रखी है जिसकी प्लेलिस्ट में इसी के साथ मैं अटैच कर दूँगी। इन दोनों को सौते कर लें अच्छे से। तो सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि ऐसी ही हेल्दी recipes हम डेली आपके लिए लाते हैं। सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे हमने दो कैरेट लिया है मीडियम साइज़ का, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। आप चाहें तो बारीक चॉप करके ऐड कर सकते हैं, बट मैं आज जो वेजिटेबल्स ऐड कर रही हूँ रफली चॉप करके ही ऐड कर रही हूँ। तो मेरे पास आज ब्रोकली रखा था, कैरेट था, प्याज तो जनरली घर पे होता ही है। अगर आप अनियन गार्लिक नहीं खाते हैं तो आप इस पार्ट को स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ बीन्स मेरे पास थी, अगर आपके पास बीन्स नहीं है तो मटर ऐड कर सकते हैं, अगर दोनों ही नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। आप जितनी हल्दी इसमें चाहें ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे मैंने वन टीस्पून हल्दी लिया है। आयरन की कढ़ाई में बना रही हूँ ताकि और न्यूट्रिशियस हो जाए, क्योंकि वेजिटेबल्स हैं तो आपका आयरन कंटेंट बढ़ जाएगा। और यहाँ पे आप चाहें तो नॉन स्टिक ले सकते हैं, बट एडवाइजेबल यही है कि आप इसको स्टील में या आयरन की कढ़ाई में ही बनाना प्रेफर करें। इनको अच्छे से सौते कर लेना है। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको भून सकते हैं। और एक चीज़ हमने इसमें और डाली है, थोड़ी सी रेड चिली पाउडर या येलो चिली पाउडर इसमें ज़रूर ऐड कर लें। साथ ही गरम मसाले का थोड़ा सा आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे वाटर अपने ऐड कर दीजिए, आप चाहें तो इसको ड्राई सौते कर सकते हैं या फिर पानी के साथ में इसको पका सकते हैं। मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया ताकि वो वेजिटेबल्स जितनी भी हैं वो अच्छे से पक जाएँ।
तो पानी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे, जितनी आपको लगता है जितने वेजिटेबल्स पक जाएंगे उसके अकॉर्डिंग आप ऐड कर दीजिए। लगभग ये एक से डेढ़ गिलास में पक जाएंगी। इसके साथ ही हमने यहाँ पे तीन से चार छोटे साइज़ के टमाटर थे हमारे पास, वो हमने रफली चॉप कर लिए हैं। अगर आपको किडनी स्टोन का प्रॉब्लम है तो आप इसके सीड्स रिमूव कर सकते हैं। यहाँ पे इन सब चीज़ों को पानी के साथ में थोड़ा सा नमक डालकर पकने के लिए लगभग पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर छोड़ दीजिए। धीमी आंच पर जब हम वेजिटेबल्स को रखते हैं और ढककर रखते हैं तो इसमें जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो वाटर सोल्यूबल जो होते हैं वो रिलीज़ आउट नहीं होते हैं, इसलिए हम इसको ढक के पकाते हैं और ढक के पकाने से जल्दी वेजिटेबल्स कुक भी हो जाती हैं। तो इसमें बीच बीच में आप चाहें तो स्टर करते रहें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एंड तक रेसिपी डिटेल में ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर हमने दो कप ओट्स लिया है। वेजिटेबल्स हमारी काफ़ी हद तक कुक हो चुकी हैं, थोड़ी सी क्रंची रहे तो कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पे दो कप हमने ओट्स लिया है जो लगभग तीन से चार लोगों के लिए काफ़ी है। आप इसको डिनर में, ब्रेकफास्ट में, लंच में, किसी भी मील में एंजॉय कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको ड्राई रोस्ट करके भी इसमें मिक्स कर सकते हैं, और पर हम इसको लिक्विडी फॉर्म में बना रहे हैं तो हमने यहाँ पे पानी ऐड किया है। तो लगभग एक से डेढ़ लीटर तक पानी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, या फिर जितनी कंसिस्टेंसी आपको चाहिए उतना पानी आप ऐड करें। ओट्स को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। आप इसको इंस्टेंट ओट्स ऐसे भी ऐड कर सकते हैं, रोस्ट करके भी ऐड कर सकते हैं, या फिर आप rolled oats से भी इसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम पानी और ऐड कर रहे हैं क्योंकि मैं इसको थोड़ा सा लिक्विड ही रखने वाली हूँ। और हालांकि ओट्स एब्जॉर्ब कर लेंगे वाटर को, थोड़ी देर भी आप इसको पकाने के बाद रखेंगे तो ये जल्दी ही तैयार हो जाएंगे। तो कुछ इस तरह के देखिए कंसिस्टेंसी आ रही है अभी। आप चाहे तो पानी और बढ़ा सकते हैं, एक से डेढ़ लीटर तक पानी इसमें काफ़ी रहेगा। यहाँ पे हमारे ब्रोकली के साथ इसका टेस्ट और साथ ही साथ ब्रोकली weight loss में बहुत हेल्पफुल है, ओट्स भी बहुत हेल्पफुल है, इसलिए हम आज इसका कॉम्बिनेशन बना रहे हैं। तो हमने इसको कुछ देर पकने के लिए धीमी आंच पे छोड़ दिया है और ये पक चुके हैं। कुछ देर बाद आप इसको धीमी आंच पे ही पकाएं और इसको गर्मा-गर्म सर्व करें। आप चाहें तो इसे ग्रीन चटनी के साथ, दही के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी हेल्दी रेसिपी बनके आपकी तैयार है। इसको आप कोरिएंडर के साथ में गार्निश भी कर सकते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही हेल्दी रेसिपीज़ डेली पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and tasty food recipe hub को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें। शब्द बाई अपूर्वा सैनी को फेसबुक पर ज़रूर आप फॉलो करें ताकि आपको डेली कोट्स मिलते रहें। इंस्टाग्राम पे भी हम अवेलेबल हैं। सेहत डिलाइट, शब्द by Apoorva, fit diet for your food, tasty food recipe hub आपके लिए अलग अलग इन्फॉर्मेशन लेके हाजिर है। तो सबको इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब एंड फेसबुक पर सर्च करके ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और फॉलो कर लीजिए। हम डेली आपसे मिलते रहेंगे बहुत ही हेल्दी रेसिपीज़ के साथ, तो इसे इंजॉय करिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.